मेरे पहरे देश वास्यू समाज की मनोरचना अबेवी बदलाव कभी कभी बहुत बढ़ी चुनोती का कारण बन जाता है हमारा हर देश वासी ब्रस्टाचार की दिमक से परिशान रहा है हर स्थर के प्रस्टाचान ने सामान ने मानवी का व्यवस्ताओं के प्रति विश्वात तोड़ दिया उसको अपनी योग्यता च्छमता का प्रति अन्याय की जो गुस्सा होता है वो राश की प्रगति में नुक्षान करता है और इसलिए हमने बाव्यापक गुरुप से प्र प्रतिष्टा नहीं हो सकती है रास के सपनों से बड़ा मेरा सपना नहीं हो सकता है और इसलिए इमानदारी के साथ प्रस्टाचार के खिलाप मेरी लड़ाई चारी रहेगी तीव्रगति से जारी रहेगी और प्रस्टाचारियों पर कारवाई चुरूर होगी मैं प्रस्ट लेकिन सबसे बढ़ी नई चुनोती आई है बर्साचारियों से निपटना तो है लेकिन समाज जीवन में उच्च स्तर पर एक परिवर्तन आया है वो सबसे बढ़ी चुनोती भी है और एक समाज के लिए सबसे बढ़ी चिंता भी है क्या कोई कल्पना कर सकता है कि मेरे ही तोड़ाल को एसे हुए इस लोग निकल रहे हैं जो ब्रसंटा चार का महिमामंदन कर रह को के खूले आम मपूंटा चार का जैजेकार कर रहे कैं समाज में इस प्रकार के बीज वोने का जो प्यास हो रहा है प्रस्टाचार का जो महिमा मंदन हो रहा है प्रस्टाचारियों के स्विकार्यता बढ़ाने का जो निरंतर प्यात चल रहा है वो स्वस्त समाज के लिए बहुत बड़ी चुनोती बन गया है बहुत बड़ी चिंता का विश्य बन गया है प्रस्टाचारियों के प्रति समाज म दूरी बनाये रखने से ही किसी भी प्रस्टाचारी को पुर्ष रास्ते पर जाने से डर लगेगा अगर उसका महिमा मंदर होगा तो जो आज प्रस्टाचार नहीं करता है उसको भी लगता है तो समाज प्रतिष्ठा का रंग बन जाता है उस रास्ते पर जाने में बुरा नह झाल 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 हो झाल